सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi की ओर से सुबह सुबह सुपर संडे सादर जय जयंत करते हैं आज की शुरुआत। शुरुआत करते हैं देश के दिल मध्य प्रदेश से। जैनों की नगरी है और वहीं ग्वालियर की बात करते हैं। वैसे कुछ नहीं हुआ, ऊपर गए थे सिंधिया स्कूल में, हमारे ACHARYA जी ने कहा दर्शन करवाओ, तो कैसे गोलमोल लपोट करेगा कि उनको मारिया कि दूर से दर्शन कर लो आप, कहीं नहीं। जबकि यहाँ पर नीचे गंदगी भी हो रही है, पर वहाँ दर्शन नहीं मिले, मंदिर नहीं खुला, वहीं का वहीं रहा। उन्हें था अगर मंदिर में दर्शन हो गए श्रावक आ जाएंगे बस। यानी हम भी लाल लपेट में ऐसे प्रभाव है वहाँ पर। नीचे हमारी प्रतिमा और देख रहे हैं आप, ये लगातार उस स्कूल का गंदा पानी लगातार यहाँ है, मूर्तियों का शरण हो रहा है, जिन पर प्रासुक जल से डालते हैं ना, अभिषेक करते हैं, वहां पर इस तरह से प्रकृति का नहीं, वर्षा का नहीं, यह सड़ा हुआ पानी कहाँ का पानी है समझ सकते हो आप, बताने की जरूरत नहीं है। वो वाला निकृष्ट पानी, पानी नहीं कह सकते आप उसे, वह गिर रहा है इनके ऊपर। कुछ नहीं, कुछ तो हम कमजोर हैं, कुछ कायर हैं, कुछ उनके प्रभुत्व में दबे हुए हैं, और बाकी सब गांधी जी के तीन बंदर बने पड़े हैं, चाहे तीर्थ क्षेत्र कमेटी यहां पर हो। कोई नहीं, किसी को नहीं सुनना, किसी को परवाह नहीं है। हम बहुत तीर्थ रक्षा के लिए आवाज करेंगे, जगह जगह आंदोलन करेंगे, आवाज उठाएंगे, धरने देंगे, लेकिन अपने ही क्षेत्र में, अपने इलाके में ऐसा हो रहा है। ग्वालियर यहाँ के इस फोर्ट के अंदर जो इतनी विश्व के महानतम आश्चर्य में ये प्रतिमाएं होंगी, अगर आप देखेंगे यहाँ की कलाकृतियों को, ये तो मूर्ति भंजकों ने इस तरह नाश कर दिया इनका, ये तो क्या बात थी। पर आज इसी का कुछ साधु के साथ यहाँ का दौरा करते हैं दो तीन जगह का। चलिए पहले चलते हैं कोटेश्वर में। यहाँ शायद बारहवीं तेरहवीं सदी की है, इतनी प्राचीन पद्मासन बाईस फुट की इक्कीसवें तीर्थंकर नमीनाथ जी बताएं, शायद हमारे देश में कहीं और इतनी प्राचीन नमीनाथ भगवान जी की प्रतिमा नहीं होगी जो यहाँ पर है। लेकिन जब यहाँ आते हैं, बहुत सुंदर कलाकृति के रूप में प्रतिमा है, एक बार देखेंगे मंत्रमुग्ध हो जाएंगे, दर्शन करेंगे। अब यहाँ सफाई अभिषेक हुआ था, यहाँ के जो ऊर्जा मंत्री हैं वे आए थे, आशीर्वाद लिया, जीत के चले गए। पर यहाँ पर वह स्थिति वैसी की वैसी है जो दिखाना चाहते हैं। अब देखिए कोटेश्वर में नमीनाथ जी का ऐतिहासिक मंदिर और सामने ये है। आप पहचान नहीं सकते एक आदमी कि आप कचरा घर में लेके जा रहे हो या मंदिर लेके जा रहे हो। मुंह पर राम, कान, आंखों पर सब कुछ यूं करके भी चलोगे ना, नहीं चल पाओगे। अभी पत्र लिखा था यहां पर तो कार्रवाई हुई, लेकिन फिर दोबारा दो दिन में वैसे ही हो जाता है। किसी और मंदिर के धर्म आयतन के सामने ऐसा हो जाए ग्वालियर जैसे शहर में, शहरों के अंदर संभव नहीं है, पर जैनों की भूमि तृतीय है, जैनों का मंदिर है, कुछ भी हो जाए। इतनी गंदगी देख के मुनिराज या हर कोई हैरान हो जाता है कि ऐसा होने के बाद यहाँ की कमेटी कुछ नहीं करती है, यहाँ के शासन कुछ नहीं करता। पर इसके बारे में पत्र भी लिखा है, यह पत्र लिखा हुआ है त्रिशला कमेटी के द्वारा। त्रिशला माता का मंदिर है ना, वहाँ का जो नया ट्रस्ट है वहाँ के, और यह सारी जानकारी वहीं के कोषाध्यक्ष पंकज जैन जी ने चैनल महर्षि तक पहुँचाई उन्होंने कि ऐसा हो रहा है, कुछ तो आवाज़ उठाइए, कम से कम हमारी की आवाज़ से हमारे तीर्थ के सांप जर्जर तो बच जाएंगे, सफाई तो हो पाएगी। गजब की बात है, हमारे ग्वालियर की कमेटी आपस में बटी हुई हैं, समाज एक नहीं हो पा रहा है और उसकी दुर्दशा ये हो रही है, चाहे ऊपर तीर्थ क्षेत्र कमेटी रही हो, चाहे यहाँ की स्थानीय कमेटी रही हो। गेंड इसी ग्वालियर की बात करते हैं, गेंडे वाली सड़क पर चलते हैं तो आगे नसिया जी पहुँचते हैं। ऊपर यहाँ पर प्रतिमा है, बाहुबली स्वामी का प्रतिमा है, लगभग छः सात फुट की प्रतिमा है, आकर्षक है, दर्शन करने आते हैं। पर यहाँ पर भी आते हैं, आपको पता है अंदर की, यहाँ भी अधिकांश श्रावक दर्शन करने तक नहीं आते हैं। कहते हैं जब जाते हैं ना से तो इतनी गंदगी देखनी पड़ती है। मुंशी सोमदत्त सागर जी दर्शन करने गए, कहते हैं हालत खराब हो गई, देख कर हैरान कि जहाँ से जाते हैं वहीं गंदगी का मजमा जमा पड़ा है। हमारे तीर्थों पर, हमारे मंदिरों पर इस तरह से होना बड़ी शर्मसार बात है। हमारी कमेटी चूकती है और शासन प्रशासन की आंखों पर खुलती नहीं है, कानों पर जू नहीं रहती है। अब भी जस की तस ये पड़ी है। कोटेश्वर में दो दिन में सफाई हुई, फिर हट गई और फिर गंदगी हो गई, पर यहाँ तो सफाई का नाम ही नहीं है, क्योंकि यह जैनों के मंदिर की बात हो रही है। खास बात है यहाँ की, मुनिश्री सोमदत्त सागर जी ऊपर पहुंचे, ऊपर ताला लगा हुआ था और नीचे अन्य धर्म के साधु खूब सारे थे, कुछ कार्यक्रम चल रहा था दोनों तरफ। वह ऊपर आ गए, उन्होंने परिचय कराया। उन्होंने कहा महात्मा जी आप यहाँ पर खड़े हैं, आइए नीचे आके विराजिए। बहुत ज़्यादा प्रेम वात्सल्य साधु में जहाँ होता है वात्सल्य होता है। और फिर जब उन्होंने देखा तो हमारे मुनि सोमनाथ सिंह ने उनसे परिचय शुरू किया। एक साधु ने बताया कि मालूम चला कि वे गांजा भी पीते हैं। हैरानगी की बात है, गांजा पीते हैं। उन्होंने फिर उद्बोधन दिया, अरे राम जी की धरा पर पैदा होकर राम जी को मानते हो पर राम जी की नहीं मानते हो। बहुत अच्छा एक जन समझ लिया, सब गदगद हो गए। सब साधु जहाँ वाले जब खड़े थे उन सबको उन्होंने प्रबोधन दिया। और फिर उन्होंने उन साधु को बुलाया जो 25 साल से गांजा पी रहे हैं, उनके परिवार को बुलाया। उन्होंने उसे शपथ दिलाई कि तुम साधु हो गए हो, क्यों गांजा लेते हो, आज ही संकल्प लो, आज से गांजा नहीं लूँगा। परिवार वालों ने संकल्प दिया और सारा परिवार के साथ सारे लोग गदगद हो गए कि ये होते हैं दिगंबर संत जो ऐसी प्रभावना करते हैं अपने आचरण से कि दूसरे साथ भी नतमस्तक। सुनिए जरा, पहले उन्होंने प्रबोधन दिया, उसका एक क्षण झलक सुनिए और फिर कैसे गांजा छूटा, एक काम की बात वह भी सुनिए।
लगाते हैं। देखो क्या है, हम भगवान महावीर स्वामी को तो मानते हैं, भगवान राम जी को तो मानते हैं, लेकिन फिर भी हम परेशान हैं। तो परेशान का कारण क्या है? परेशानी का मेन कारण क्या है कि हम भगवान राम जी को तो मानते हैं लेकिन उनकी नहीं मानते, उनकी नहीं मानते, इसलिए हम परेशान हैं।
जबकि ये बतलाया गया है, हर नीति बतलाई गई है, हर शास्त्र बतलाया गया है कि उनको मानने वाला कोई व्यक्ति न गरीब हो सकता है, न अपाहिज हो सकता है, न बीमार पड़ सकता है। सुधरेगा तो कौन सुधरेगा?
सही है।
देखो फोटो खींचे, इधर आओ बाबा, इधर आओ।
राइट।
ये आपके कौन है? ये लड़का, ये लड़का है, इधर आ, एक इधर, इधर।
गांजा पीते हैं।
महाराज जी बात कर
आज से ये आपके पिताजी है ना, आज से गांजा नहीं पियेंगे, ठीक है? आज से पूरे गांजा का क्या बोलो है ना?
क्या
चलो ताली बजाओ सब लोग इनके आज से, ठीक है।
हाँ, वाल्मीकि जी की जय। बहुत बढ़िया वाल्मीकि जी।
गांजा छोड़ दो।
अब आपको चलते हैं ग्वालियर की ओर, नेमगिरी गिरनार। जी हाँ, एक गिरनार ग्वालियर में भी है और उसकी भी हालत लगभग वैसी है जैसी वहाँ गिरनार की है। यहाँ पर नेमगिरी क्या कहते हैं, यहाँ पर लगभग जो पहाड़ी है वो गिरनार की तरह टोके के रूप में यहाँ पर है। प्रतिमा नेमनाथ भगवान की है, छोटी है, एक एक फुट की तीन प्रतिमाएं हैं। और ख़ास बात जो है, यहाँ पर पहाड़ी के अंदर यह भी TRISHALA Mata MANDIR के गेट के किले के गेट के पास है। लगभग तीन चार हजार प्रतिमाएं हैं दीवारों में उकेरी हुई। कब की? नौवीं सदी की अति प्राचीन, लगभग छः इंच सात इंच की प्रतिमाएं, बहुत गजब की प्रतिमाएं। लेकिन मूर्ति भंजकों ने यहाँ पर आताताइयों ने इस तरह किया, लगभग सभी प्रतिमाओं को खंडित कर दिया है। किस तरीके से किसी इतिहास को, संस्कृति को मिटाते हैं, उसका जीता जागता नमूना आप यहाँ देखेंगे। आप में से बहुत लोगों ने दर्शन नहीं किए होंगे। गजब की प्रतिमाएं और गर्भ दर्शन है। वह तो कहते हैं यहाँ एक तरफ ना झाड़ियाँ थी खूब सारी, जो अब कटवा दी गई हैं, उसमें आठ दस बारह प्रतिमाएं सुरक्षित बच गई, जिनका अब अभिषेक होता है, कभी हफ्ते में कभी महीने में, क्योंकि यहाँ तो श्रावक आते नहीं हैं। कभी कमेटी से आते हैं, पंकज जी कहते हैं हम भी आते हैं, पचास साल से हम लोग कर रहे हैं और उससे पहले भी लगातार अभिषेक करते हैं, पर उन आठ दस प्रतिमा को हो रहा है। जब मुनि श्री सोमदत्त से भी मालूम चला कि ऐसा है कि रोज़ यह प्रतिमाएं जो बची हुई हैं, नौवीं सदी की इतनी प्राचीन प्रतिमाएं हैं, उनका अभिषेक नहीं हो रहा है। उन्होंने वहीं पर चौकीदार जो है उसको बुलाया, विनोद को, और उससे कहा कि भाई अगर कोई श्रावक नहीं आता है तो तुम धोती दुपट्टा पहनो, नहाओ धो, अच्छी तरह पहनेंगे, तुम क्यों नहीं अभिषेक करते हो जब तुम सारे धर्म को मानते हो? अजय नहीं है वैसे, लेकिन सारे उसमें जैनों के गुण सब कुछ उसे जैनों की तरह करता है। तो कहा तुम ही करो, कोई तो शुरुआत करे। और फिर उसने संकल्प लिया सामने कि गुरु जी आपको नमोस्तु करते हुए मैं आज संकल्प लेता हूँ कि मैं धोती दुपट्टा पहन के स्वच्छ रूप के प्रासुक जल से उन सब प्रतिमा को अभिषेक करूंगा जिस दिन यहाँ कोई श्रावक नहीं आएगा। जहाँ जहाँ संत जाते हैं जागरूकता आती है, पर एक बात कान में और डाल दी जाती है और सौ सीढ़ी चढ़नी पड़ती है आपको। दूसरी तीसरी सीढ़ी के पास भी जहां तो जर्जर हो गई स्थिति, ढह भी गया। अब ऊपर जो चढ़ते हैं एंट के वहां पर, वहां की भी जर्जरता हो रही है। अगर प्रशासन ने जो बार बार पीडब्ल्यूडी से काम करवाती, कहती हमें नहीं कर, हमसे नहीं करवा सकती, हम पत्र लिखते हैं कमेटियां की, कहती हैं हम बार बार पत्र लिखते हैं, लेकिन नहीं आप नहीं कराएंगे और हम पता नहीं कब कराएंगे। पहले पीडब्ल्यूडी आती कुछ काम करवाती है, लेकिन एएसआई कुछ नहीं देखती है। अगर यह जर्जर बारिश में पानी में गिर गई तो सचमुच ध्यान रखें नीचे के मंदिर क्षतिग्रस्त हो जाएगा।
ये एक बहुत बड़ी चेतावनी है, कोई इसको गंभीरता नहीं ले रहा। आज समाज के सामने इसलिए बीच में लाए हैं बात समझाने के लिए, एएसआई तक, पीडब्ल्यूडी तक, सत्ता तक पहुंचाने के लिए, और वहां के जो लोग आपस में बटे हुए हैं उनको एक करने के लिए। अपने मंदिरों को, इतिहास को बचाइए। आपके सौभाग्य है कि जहां ऐसा ग्वालियर के अंदर इस तरह की प्रतिमाएं हैं, चाहे ऊपर महावीर स्वामी मंदिर हो, खुलना चाहिए और इन मंदिरों पर गंदे प्रतिमा रुकनी चाहिए कि उन पर गंदा पानी ना गिरे। और इस तरह के जो हमारे यहाँ गंदगी है उन मंदिरों की सफाई होनी चाहिए। कम से कम इतना तो संकल्प लीजिए, अरे अपने अपने शहर से, मोहल्लों से, संस्कृति से बचाइए वहां से, फिर आके हम शिखर जो गिरनार की बात करें। मध्य प्रदेश की बात करते हैं पहले आज, और फिर अब यहाँ बात करते हैं रीगल चौक के पास की। ये खबर देख लिया आपने, पत्रिका में छपी है दो दिन पहले। क्या लिखा हुआ उसमें? जो JAIN SAMBH है उसको तोड़ा जाएगा। अनधिकृत नहीं है, अधिकृत है, लेकिन मेट्रो पर आपको दिखाई दे पहले कहीं ना कहीं उज्जैन में कई जगह पर सड़कें चौड़ी हो रही हैं तो दूसरे मंदिरों को छोड़कर जगह निकाल दी जाती है, रास्ते बदले जाते हैं, रास्ते वहाँ पतले कर जाते हैं। लेकिन JAIN SAMBH आ रहा है, उसको हटाना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, अधिकृत JAIN SAMBH को तोड़ना पड़ेगा। हमारी कमेटियां क्या करें इसमें, यह उनके चिंतन की बात है, समझने की बात है, चाहे ऊपर की हो चाहे नीचे की हो। पर यहाँ तो एक अखबार में छप गया है कि JAIN SAMBH को रीगल चौक के पास गिराना है, हमें इसकी अनुमति चाहिए। अब ले चलते हैं आपको अयोध्या। गणनी का GYANMATI MATA सुधर रहा है और यह उनका पिच्छी परिवर्तन कार्यक्रम के सात दिसंबर के दृश्य देख रहे हैं आप। और साथ में था स्वामी रविंद्र कीर्ति जी के पठाधीश का तेरहवां पदारोहण समारोह। वहाँ के दृश्य देख रहे हैं। कई बार ऐसे दृश्य भी देखने चाहिए। गणिनी माता जी का पिच्छी परिवर्तन और रविंद्र स्वामी जी का पीठाधीश पदारोहण समारोह तेरहवां था। ये अयोध्या के चित्र थे। फिर मिलेंगे आपके साथ, कुछ खास बात करेंगे गिरनार के बारे में, और आज बात करेंगे वहाँ पर अब हमें गिरनार के लिए आंदोलन करना है। दिल्ली का मालूम है आपको, लेकिन अब जगह जगह करना है। कम से कम सौ जगह पर आने वाली सत्रह को करेंगे आज शाम को ही बात आपसे। सादर jaijinendra.